If you want to watch this video in English, then please turn on the captions. Subscribe करें मेरे चैनल को, ताकि आप मेरी कोई भी कुई भी कुई भी कुई भी गुटिटिव वीडियो को मिस नहीं कर सकें. और ये बिल्कुल फ्री है. Hi everyone, welcome to my channel और मेरा नाम है Avni. Avni की cooking वीडियो में कुछ खास होना चाहिए या फिर आम होना चाहिए. खास तो होना ही चाहिए, लेकिन खास में भी आम होना बहुत जरूरी है. क्योंकि आम का सीजन शुरू हो चुका है और सबको आम खाना बहुत पसंद है. आज इस वीडियो में हम लोग कच्ची के रिए पाना बनाएंगे, यानि की आम पाना बनाएंगे. और ये ड्रिंक इतना टेस्टी और इतना हेल्थी है कि आप मार्कीट के ड्रिंक्स पीना भूल जाएंगे. तो चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं अपनी इस वीडियो को. आम पाना बनाने के लिए मैं यहाँ पे दो आम का यूज़ कर रही हूँ और इनको हम काट लेंगे. आप चाहें तो इनको पहले भी बिना कटे ही आप इनको उबाल सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर इसका पल पहले निकाल लूँगी और उसके बाद हम इसको उबालेंगे. तो ये देखे, यहाँ पे आम कट चुके हैं और अब यहाँ पर मैं यहाँ पर 20 से 25 मैंने काली मिर्च लिया है और कुछ मैंने टुकडे लिये हैं अद रखे अब हम इन सब को कुकर में उबाल लेंगे आप चाहें तो किसी बरतन में भी उबाल सकते हैं लेकिन कुकर में ठोड़ा जलदी बन जाता है इसलिए मैं यहाँ पर कुकर का यूस कर रही हूँ अब यहाँ पर मैं 3 कप पानी आड़ करूंगी यह ग्लास 1 कप के अराउंड है आप देख सकते हैं के एक कप के जितना है इसलिए मैंने यहां पर ग्लास को नाप कर डाला है और यहां पर अब मैं दो सीटी का वेट करूंगी जब दो सीटी आ जाएं तो आप इसको देख सकते हैं तो यह आप देख लीजिए कितने अच्छे तरीके से पक गए हैं और अगर यह आभी तक नहीं पके हैं तो आप इसमें एक या दो सीटी और लगा सकते हैं लेकिन मुझे जरूत नहीं है इसलिए मैं नहीं लगा रही हूँ और अब यहां पर मैंने एक अलग से इनको निकाल लिया है थोड़ा ठंडा होने देते हैं इसको और यहां पर मैंने दो बड़ी चमत सौफ का य और जो पानी था यह भी हम डाल रहे हैं हम सब लोग ही जानते हैं कि सौफ कितनी अच्छी प्रॉपर्टीज है इसलिए यहां पर मैं सौफ का यूज कर रही हूँ और आप देखेंगे जब यह आम पाना बनके तयार होगा तो सौफ की कितनी अच्छी खुश्बू आती है तो यह देखें इसको अच्छी से पेस्ट बनाने के बाद हम च्छनी में च्छान लेंगे ताकि जितने भी आम के रेशे हैं वो हमारे ट्रिंक के अंदर नहीं जाएं तो आप अच्छी से च्छान लीजे और जितना भी रेशा निकले उसको हम अलग से निकाल लेंगे तो शण लेखें बाद हम ऑम का पेस्ट बनाया था उसको भी आम से च्छान लिया है तो यह दो झेखें थे ढ्रेशा थे आम के अड़ी जितना रेशा थे हम बाद ही पानी डाल रही हूं और अनने और टेस्ट की अस शुगर दालिए यहां पर वशूम धर यूद्ऐ का हून और अगर आपको कम शुगर पसंद है तो कम डालिए और जादा है पसंद है तो आप जादा डालिए अब मैंने यहाँ पर थोड़े से पुधीने के पते आड़ करें हैं और इनको हम अच्छे से क्रश कर लेंगे ध्यान रहे कि हम बहुत जादे इनको पेस्ट ना बनाएं बहुत जादा क्रश ना करें थोड़े से पते अलब रहने चाहिए जो पीते टाइम बहुत ही जादा रिफ्रेशिंग फील करता है जो बहुत ही जादा अच्छा लगता है पीने में तो यह देखे मैंने इनको paste के साथ ही mix कर दिया है और अब यहाँ पर मैं तीन कप पानी add करूंगी यह depend करता है कि आप इसको कितना पतला रखना चाहते हैं या फिर कितना घाड़ा आपको पसंद लगता है मुझे मैंने यहाँ पर तीन कप पानी add किया है जो मेरे लिए enough है तो अब हमारा last step बचता है जिसके लिए यहाँ पर मैं काला नमक यूज़ कर रही हूँ आप यहाँ पर तीन छोटे चमच काला नमक add कर दीजे या फिर अपने taste के according अब यहाँ पर एक छोटी चमच इलाइची पाउडर और तीन छोटी चमच यहाँ पर हम जीरा पाउडर आड़ करेंगे आप चाहें तो मारकेट का पाउडर भी add कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर जीरे को तई पे भूनने के बाद उसको अच्छी से क्रश किया है और तब मैं यहाँ पर इसको डाल रही हूँ और देखे हमारा आम पाना बिल्कुल तयार हो गया है बहुत ही जादा टेस्टी बना है तो यह देखे जब यह आम पाना बन जाए तो आप इसको रेफ्रिजरेटर में इस तरह से बॉटल में भर कर रख लीजे कम से कम एक हफते यह अच्छे सजलेगा तो यह लिजए आम पाना रेडी है सर्व होने के लिए यहाँ पर मैं दो बरफ की पिसस लिये हैं इसको सर्व करने के लिए ताकि यह बहुत ही थंड़ा थंड़ा फील हो से पीने के बाद और ये देखे आमपाना रेडी है और आप इसे गार्णिश कर सकते हैं धन्य पत्ते से तो ये लिजे आप इंजोई कीजे इस आमपाना ट्रिंक को और मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में अपने फ्रेंड्स के साथ ये रेसिपी जरूर शेयर कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं भूले क्योंकि ये बिलकुल फ्री है और आपको ऐसे ही अची अची वीडियो देखने को मिलती रहेंगी आप चाहें तो मुझे मेरे फेस्बूक पेज, ट्विटर अकाउंट और इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी फॉलो कर सकते हैं उनके लिंक्स डिस्क्रप्शन बॉक्स में नीचे दिये गए है